Hello friends, welcome to my new video. आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस video को देखने से पहले हमारे चैनल को Subscribe करें, Share करें और well icon को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरह की video आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस video में आ, मैं आपको पांच ऐसी बाइक बताने वाला हूं जो कि माइलेज के लिए ही जानी जाती हैं और ये बाइक जो है आपके बजट में बिल्कुल फिट बैठती हैं और आपको अगर अच्छा माइलेज चाहिए, अच्छी माइलेज वाली बाइक चाहिए तो मैं आपको पांच बाइक बताने वाला हूँ। वो पांच बाइक आप उन पांचों में से कोई एक ले सकते हैं। तो जो मेरे लिस्ट में जो नंबर एक पे है वो है बजाज प्लेटिना। बजाज प्लेटिना अगर देखा जाए तो एक अच्छी माइलेज वाली बाइक मानी जाती है, जो कि अगर आप अच्छे से चलाएंगे तो आपको आराम से 70 प्लस माइलेज निकाल के दे देती है। तो ये जो भी कस्टमर, जिन कस्टमर के पास में बजाज प्लेटिना है, उनका यही कहना है कि ये माइलेज काफ़ी अच्छा देती है। तो नंबर एक पे बजाज प्लेटिना है। और अगर इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में थोड़ा डिस्कस करें तो ये जो है 102 सीसी का इंजन है, सिंगल सिलेंडर इंजन है, 7.9 पीएस का पावर जनरेट करता है 7500 आरपीएम पे और 8.34 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है 5005 आरपीएम पे। और ये ड्रम ब्रेक के साथ में भी आता है और फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक भी मिलता है। तो ये चीज़ें आप पहले बाइक में, पहले लिस्ट में आप बजाज प्लेटिना ले सकते हैं। अब चलिए हम बात करें, मेरे लिस्ट में जो सेकंड बाइक है वो है टीवीएस स्टार स्पोर्ट, जो कि काफ़ी अच्छी बाइक है। माइलेज के मामले में अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी बाइक है और कंपनी क्लेम करती है 95 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको निकाले, कंपनी क्लेम करती है। तो थोड़ा उसके बारे में भी जान लेते हैं। सेकंड नंबर पे हमने रखा है टीवीएस स्पोर्ट। तो इसके अगर स्पेसिफिकेशन के बारे में जानकारी निकालें तो ये है एक सौ नौ दशमलव या पॉइंट सेवन सी सी का इंजन है इसका, जो कि single cylinder four stroke engine है और ये अब बी एस सिक्स में फ्यूल इंजेक्शन के साथ में आता है, तो ये भी आप जान लीजिए। और इसमें 8.2 पी एस का पावर 7300 आर पी एम पे जनरेट करता है और 8.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क से 4500 आर पी एम पे जनरेट होता है। और ये ड्रम ब्रेक के साथ में आता है और इसका जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो 10 लीटर की है और ये कम्यूटर बाइक है। तो अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ये जो बाइक है ये काफ़ी अच्छी बाइक होती है माइलेज के लिए। आ, ये अगर आपको माइलेज वाली बाइक चाहिए तो आप टीवीएस स्पोर्ट की तरफ जा सकते हैं। सेकंड ऑप्शन मैंने आपको ये दे रखा है और ये काफ़ी सस्ती बाइक मिल जाती है। अगर देखा है इसमें दो वेरिएंट आते हैं, आप पता कर सकते हैं उसको। और ये दो वेरिएंट आपको सिक्सटी टू सेवेंटी थाउजेंड के अंदर में ये दो के दोनों वेरिएंट आपको ऑन रोड प्राइस मिल जाएंगे। ये भी काफ़ी अच्छी बाइक है, आप इसको ले सकते हैं। इसका माइलेज काफ़ी अच्छा है और जिन लोगों से मैंने पूछा, ये सारी video जो मैं बना रहा हूँ मैंने ऑनर से पूछ करके, उनका राय लेकर के, उनसे रिव्यू लेकर के कि भाई आपको कितना माइलेज मिलता है, इन सभी जो भी मैंने बाइक का वीडियो बना रहा हूँ पांच बाइक का, इन सभी ऑनर से मैंने बात किया, उसके बाद उस हिसाब से मैंने इसको first second third fourth fifth हमने इसको रखा है। तो ये जो है जिनसे हमने पूछा वो बोले कि इसमें अपने को आराम से सेवेंटी प्लस माइलेज निकल जाता है। नंबर थर्ड में जो है वो है टी वी एस का Star City. T V S Star City mileage के लिए जानी जाती है, ये भी टी वी एस की बाइक है। सेकंड पर भी मैंने टी वी एस थी, तो टी वी एस स्टार सिटी जो है, स्टार सिटी ये काफ़ी अच्छी बाइक है और ये आपको आराम से 65 प्लस माइलेज निकाल देते हैं अगर आप अच्छे से चलाते हैं तो। ये माइलेज जो भी मैं आपको बता रहा हूँ आपके चलाने के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किससे माइलेज निकाल सकते हैं। तो अगर इसके थोड़ा स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो ये वन जीरो नाइन एक सौ नौ पॉइंट सेवन सी सी का इंजन है और ये जो है single cylinder four stroke air cooled engine है और इसमें eight point one nine B H P का पावर जनरेट करता है seven thousand three hundred fifty R P M पे और एट पॉइंट सेवन न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है four thousand five hundred R P M पे। और ये ड्रम ब्रेक के साथ में आता है और इसकी जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है वो है दस लीटर की और ये कम्यूटर बाइक बोली जाती है। तो ये आप नंबर थर्ड पे इसको भी आप ले सकते हैं। इन तीनों बाइक में अगर आप मुझसे पूछेंगे फ़िलहाल इन तीनों बाइक में, तो मैं आपको बोलूँगा कि मेरे हिसाब से अगर आपको अच्छी बाइक चाहिए और माइलेज भी ठीक ठाक चाहिए तो मैं बोलूँगा स्टार सिटी अच्छी बाइक है। अब नंबर फोर के बारे में बात करेंगे तो नंबर फोर जो निकल के आता है वो है हीरो की तरफ से, हीरो की एच एफ डिलक्स। आप सभी को पता है हीरो की तरफ से एच एफ डिलक्स जो बाइक है ये काफ़ी मजबूत बाइक मानी जाती है और ये ज़्यादातर गांव साइड में लोग इसको ज़्यादा परचेज करते हैं। और ये भी माइलेज जो निकाल के देती है आपको, ये भी आपको माइलेज निकाल के दे देती है सिक्सटी फाइव प्लस अगर आप अच्छे से ड्राइव करते हैं, अच्छे से चलाते हैं तो। तो ये टोटल चार बाइकें हो गई। और पांचवें बाइक के बारे में अगर मैं बात करूं तो आपको पता है पांचवा बाइक है Honda C D one one zero. हाँ, Honda C D one one zero आपको याद होगा, ये भी कम बजट में आती है और अच्छा माइलेज आपको निकाल के देती है। तो ये पांचों बाइक जो है बहुत अच्छी है। जो आपका प्लेटिना है, प्लेटिना काफ़ी अच्छा माइलेज निकालती है। आज की डेट में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग प्लेटिना खरीदते हैं क्योंकि बजट में फिट हो जाता है। प्लेटिना आपको आज की डेट में अगर बी एस सिक्स की बात करें तो sixty five sixty seven thousand तक में आपको, या फिर सेवेंटी के अंदर बोल सकते हैं, सेवेंटी थाउजेंड के अंदर में आपको ये गाड़ी मिल जाती है। और वहीं सेकंड नंबर जो हमने बात किया था, सेकंड में कौन सा बात किया था, स्पोर्ट बात किया था, वो भी सेवेंटी थाउजेंड तक में उसको दो वेरिएंट आते हैं, तो आप जा कर के पता कर सकते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हम बता रहे हैं ये आपके हो सकता है आपके सिटी में इसका थोड़ा प्राइस फ़र्क हो, कम ज़्यादा हो सकता है। ये मैं जो भी बता रहा हूँ आपको अपने सिटी के हिसाब से बता रहा हूँ, तो आप अपनी सिटी में जा कर के पता कर सकते हैं, वहाँ पर थोड़ा रेट का फ़र्क हो सकता है। और थर्ड नंबर पर हमने आपको बताया स्टार सिटी। स्टार सिटी जो है काफ़ी अच्छी बाइक है और ये थोड़ा पावरफुल भी है, चलाने में भी आपको अच्छा लगेगा, इन सभी बाइकों से ज़्यादा अच्छा लगेगा और माइलेज भी अच्छा निकाल देती है, तो ये भी एक अच्छी बाइक है। और नंबर फोर पे हमने बोला हीरो का H F Deluxe. H F Deluxe भी काफ़ी अच्छी बाइक है, मजबूत बाइक है और ये ज़्यादातर लोग गांव में ज़्यादा लोग इसको पसंद करते हैं। और आपको पता ही हीरो की बाइक जो होती है अच्छी होती है और उसकी रीसेल वैल्यू भी अच्छी होती है, इसलिए लोग हीरो की बाइक को ज़्यादा परचेज करते हैं और इसमें अच्छे से चलाने पर आपको माइलेज भी अच्छा निकाल के दे सकती है। नंबर लास्ट में जो बोला होंडा का सी डी वन वन जीरो है। होंडा का C D one one zero mileage तो ठीक निकाल देती है, लेकिन अगर आप बात करेंगे तो मजबूती के मामले में उतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि उसका ये बिल्ड क्वालिटी मुझे नहीं जमता, ये मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बता रहा हूँ, मुझे तो नहीं जमता, उसकी बिल्ड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। लेकिन अगर आपको चाहिए तो आप माइलेज के लिए उसको एक बार प्रेफर कर सकते हैं। तो आज के लिए यही video था। इस video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मेरे चैनल को Subscribe करें, Share करें, well icon को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरह की video आपको मिलती रहे। जय हिंद।